नमस्कार साथियों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, आजकल कंधा जाम होने की कॉमन सी प्रॉब्लम चल रही है। कंधा जाम हमारा चोट लगने के बाद, कोई फ्रैक्चर के बाद या कंधे के अंदर कोई इंजरी हो जाती है और शुगर वाले पेशेंटों में ख़ासकर, तो उसके बाद हमारे मूवमेंट जो है वो कम हो जाती है। यानी हम कंधा उठाने की कोशिश करते हैं तो वो हमारा कंधा बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं उठता, एक जाके यहाँ पे अटक सा जाता है। तो इससे हम कुछ एक्सरसाइज करेंगे, मैं आपको कुछ एक्सरसाइज बताना चाहूँगा। तो वो एक्सरसाइज हम करेंगे तो आपकी इस एक्सरसाइज से आपका कंधा जो है वो बिल्कुल ठीक आप घर में रह के भी कर सकते हैं। तो ये एक एक्सरसाइज नोट करें और उससे आप एक्सरसाइज स्टार्ट करते ही आपका कंधा खुलने लग जाएगा। ये हम अपने कमर को थोड़ा सा झुकाएंगे, डिस्क वाले अपनी कमर को ना झुकाएं जिसको डिस्क की प्रॉब्लम है, अदरवाइज़ थोड़ा सा झुक के नीचे और कंधे को ऊपर ये ढीला छोड़ के ऊपर को लेके जाएंगे दूसरे हाथ के साथ ऐसे ही। नेक्स्ट, किसी दूसरी साइड में दूसरे हाथ से, ठीक वाले हाथ से आ, कोई चीज़ पकड़ के थोड़ा झुकेंगे नीचे को और अपने इस हाथ को ये ऊपर को उठाएंगे ढीला छोड़ के। ये ये नंबर तीन, ये साइड में अपना हाथ जाएगा पूरा, ये बिल्कुल कान की सीध में पूरा ये। नेक्स्ट नेक्स्ट अपने हाथों को दोनों को पीछे पकड़ने की कोशिश करेंगे। कई बारी पूरा हमारा जाम होता है तो पकड़ा नहीं जाता, इसकी वजह से हम कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे ये, फिर पकड़ा जाएगा धीरे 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 धीरे, तो ये इसको ऊपर उठाएंगे। नेक्स्ट, अपने हाथ को यहाँ इसके साथ रखेंगे और ये मूवमेंट। नेक्स्ट, नेक्स्ट ऐसे 90 पे अपने हाथ को ले जाएंगे, ये रोटेट करेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट अपना ये दीवार के सामने खड़े हो जाएंगे और अपने हाथ को ये दीवार के साथ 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 ऐसे ले जाएंगे। हर एक्सरसाइज 15 से 20 बार कर सकते हैं, दिन में 2 से 3 बार। नेक्स्ट, दोस्तों ये एक्सरसाइज करोगे इससे आपका कंधा जो है खुलने लग जाएगा और कुछ ही दिन में आपका कंधा इससे पूरा ठीक हो जाएगा। तो इसलिए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और बेल आइकॉन दबा के और इसको सब वो कर लें, सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much. नमस्कार।